And joining me now is the Gujarat Congress Working President Hardik Patel, whose absence from the Congress, Chintin Shivir, has sparked a controversy. Hardik, भाई, आप Chintin Shivir में नहीं गए हैं. उसके बजाए आप अंदाबाद में बैठे हैं, लोग कह रहे हैं, कि आप रूठे हुए हैं, आप तैयारी कर रहे हैं, अब BJP में जॉइन करने, आप Congress से उप गए हैं, बहुत हो गया, इसलिए आप Chintin Shivir में नहीं गए हैं. क्यों नहीं गए उदेपूर में, बाकी सब नेता हैं वहां. कोई बात नहीं है, लेकिन स्वभाविक है कि पार्टी के भीतर, जब बड़ी पार्टी होती, बड़ा परिवार होता है, चोटा मुटा मन मुटाव रहता है, और ऐसे चोटे मोटे मन मुटाव अपने आप हैं, पहले दिन Chintin Shivir है, वहां जाने के बजाए आप अपने कार में लगते हैं, मैसेज तो जाता है ना कि कहीं ना कहीं हार्दीक हार्दीक रूठे हुए, यह आप इंकार मत कीजिए कि आप पूरी तरह से खुश है, नहीं नहीं ऐसे देखे, वो तो सबको मालूम है कि क्यों नाराजगी है, वो तो पार्टी के आईकमान तक भी हमारी बा पार्टी को मजबूती दिलवाई और फिर आज हमारे साथ यह होता है, तो कभी-कभी दूख होता है, तो कभी-कभी दूख होता है और हमने आज तक पार्टी को सोटका दिया है, पार्टी से कुछ लिया नहीं है, कि पार्टी से ले लिया और फिर हम कुछ काम ना क्या हो, हमने पूरा काम पार्टी को दिया है, पुरा काम करना चाहते है, तो वहीं बात होती है और उसी कारण थोड़ा दुख लगता है, इ अभी राउल गांदी गुजरात में थे, आपकी डिरेक्ट बात हुई ये नाराजगी जो आप आज शोव पे कह रहे हैं, उनके सामने रखी आपने? ठीकि उनको मैंने 15-17 दिन पहले बात की थी, उनको मैंने मेरी जो परिसानी थी, मेरा जो दुप था, उन तक मैंने पहुचाया है, अभी जो दाहोद आये थे कारेक्रम में तब तो कोई बात्चीत नहीं हो पाई, क्योंकि वो व्यस्त थे, पांच गंटे का कारेक्रम था, जि आपको डिरेक्ट सवाल पूछता हूं, क्या हार्दिक पटेल, बीजेपी में जाने की गुजरात के चुनाव पे पहले, बीजेपी या आमादमी पार्टी दोनों में जाने की कोई संभावना है, जिस तरह से आपने कुछ ट्वीट्स किये हैं, उससे लगता है कि अब आप बीजेपी के साथ भी उतनी दुश्मन ही नहीं रही, और आमादमी पार्टी के लोग भी हमें कहते हैं कि हार्दिक पटेल तैयार है बिलकुल हमारे साथ आने के लिए। सुत्र के हवाले से अफ़ाय फैलाने का अधिकार है, उसमें मैं खुल के कोई बात करना नहीं चाहता आप से। लेकिन आप मुझे आश्वासन दे सकते हैं या आप हमें बताइए निउस पॉइंट की चुनाव हो रहे हैं नवेंबर डिसेंबर में गुजरात में, उस चु उस पर हल निकल जाएगा, तो ऐसी तो कोई बात ही नहीं होती ना, हम तो चाहते ही कि हम पार्टी के बितर रहे कर प्रदेश की जनता की उमिदों पर रादीब जी खरे उत्रे और हमने अपने साथ साल के सामाजी को राजनेटिक जीवन में कभी कुछ पाया नहीं है, जीवन में पर राजनेटिक को मतलब क्या है, एसी रूम में बैठके ड्राप तेयर करना नहीं, लोगों के बीच जाना, लोगों की तकली पे सुनना, उनकी समस्याव को सुनना, उनकी समस्याव को समाधान करना, और वो काम कर रहे हैं, तो आप आप जो कहा कि हम कहां देखे अभी तो हम यही हैं और यही रहना चाहते हैं